Error in measurement, तो हम मेजरमेंट पहले करते कैसे हैं देख लेते हैं। मान लो हमें इस तरीके से एक रॉड है, उसका मेजरमेंट लेना है, तो यहाँ पर मैं पहले एक इस तरीके से स्केल लेके आऊँगा। ये रहा हमारा स्केल जो रॉड से थोड़ा बड़ा होगा। यहाँ पर होगा हमारे पास ज़ीरो, यहाँ पर वन, यहाँ पर two, three, four, five, six, seven, eight, nine and so on. अब यहाँ पर मैं गर्म करूँगा, लेकिन इस बार मैं ऑब्जेक्ट को गर्म नहीं करूँगा, इस बार मैं हमारे स्केल को गर्म कर दूँगा। अच्छा देखो, मैंने स्केल को गर्म कर दिया, स्केल का कुछ अल्फ़ा है, अल्फ़ा एस। अगर मैं स्केल को गर्म करूँगा तो क्या होगा, स्केल लंबा हो जाएगा इस तरीके से, और हमारी सारी रीडिंग one two three four five six seven eight इस तरीके से रीडिंग्स भी सब इस तरफ शिफ्ट होती जा रही हैं। तो अब मैं इस गर्म स्केल से अगर मैं नापूं तो देखो पहले जो रीडिंग मुझे सेवन मिलती थी अब वो सिक्स मिल रही है। रॉड में लेंथ में कोई चेंज नहीं हुआ है, है ना, हमने सिर्फ स्केल को गर्म किया था, स्केल लंबा हो गया तो हमें लगेगा रॉड छोटी हो गई। तो अब हमें अगर एक्चुअल ट्रू वैल्यू पता करनी है मेजर्ड वैल्यू से, हमें मेजर्ड वैल्यू छोटी हो गई तो मेजर्ड वैल्यू को किसी फैक्टर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। True value is equal to measured value into something, और वो समथिंग क्या होता है वो भी मैं बता देता हूँ, one plus alpha delta T, यही होना है क्योंकि हमारा आ, यही तो <laughs> चैप्टर चल रहा है। लेकिन ये फॉर्मूला कैसा है आप इसको डिराइव कर लेते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पर लिख लेते हैं only scale is heated, object is not heated. Heating only scale. अच्छा, ट्रू वैल्यू को क्या बोला जाएगा यहाँ पर, ट्रू वैल्यू, ट्रू वैल्यू या फिर इसको मैं लिख दूँ T V is equal to इसकी जो ओरिजिनल लेंथ है, मान लो वो थी हमारे पास एल नॉट, तो एल नॉट डिवाइडेड बाय हमारे पास एक डिवीजन की जो साइज़ है उससे हम इसकी लेंथ को डिवाइड कर देते तो हमारे पास आ जाता था, अच्छा सेवन ऐसे डिविजन्स लगने वाला है, तो यहाँ पे मैं डिवीजन साइज़ या फिर डिव साइज़ डिव लिख देता हूँ उसको, ओके, या फिर इसको मैं डी लिख देता हूँ, डिवीजन साइज़। क्योंकि ये डिवीजन साइज़ उस वक्त थी जो इसकी नेचुरल लेंथ थी, तो इसको मैं डी नॉट इस तरीके से लिख देता हूँ। अब हमने इसको गर्म कर दिया और अब हम यहाँ पे मेजर कर रहे हैं रीडिंग, तो हम लिखेंगे मेजर्ड वैल्यू, मेजर्ड वैल्यू या फिर इसको मैं लिख दूँ M V is equal to, देखो इसकी लेंथ में तो कोई चेंज नहीं आया है तो इसको तो मैं एज इट इज़ लिखूंगा एल नॉट डिवाइडेड बाय, अब हमारे पास डिविजन्स की साइज़ बढ़ गई है, पहले थे डी नॉट, अब बढ़ के हो गए हैं वो डी, तो ये हो गया डी।
यहाँ पर एल नॉट, अच्छा डी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ये जो है वो हो जाएगा D naught one plus alpha delta T. और ये अल्फ़ा किसका यूज़ होगा, स्केल का। इस ऑब्जेक्ट का कोई अल्फ़ा नहीं है, वो तो हम वैसे भी उसको एक्सपैंड करा नहीं रहे हैं अभी, सिर्फ स्केल को हम heat करके एक्सपैंड करा रहे हैं। तो हमारे पास ये वैल्यू आ गई। और एक चीज़ देखो, यहाँ पे L naught by D naught क्या है, L naught by D naught ये है हमारी ट्रू वैल्यू। तो यहाँ से हमें पता चलता है M V is equal to T V divided by one plus alpha S delta T. या फिर मैं इसी को लिख सकता हूँ true value is equal to measured value into one plus alpha S delta T. ये हमारे काम का फॉर्मूला हो गया। अब आप बोलोगे क्या ये फॉर्मूला काम का नहीं था, इसमें कैलकुलेशंस बड़ी मुश्किल हो जाती है। अगर हमें मेजर्ड वैल्यू पता करनी है ट्रू वैल्यू से, तो उसके लिए हम देखो यहाँ पर इसमें बाइनोमियल लगा देंगे। बाइनोमियल, बाइनोमियल अप्रॉक्सीमेशन करोगे तो क्या हो जाएगा, ये जो नीचे वाली टर्म है इसको मैं लिख सकता हूँ T V into one plus alpha S delta T की पावर माइनस वन, है ना। और अब ये क्योंकि बहुत छोटा है तो माइनस वन यहाँ आ जाएगा, हमारे पास फॉर्मूला आ जाएगा measured value is equal to true value into one minus alpha S delta T. ये अप्रॉक्सीमेट फॉर्मूला है। तो ये दो फॉर्मूले हमें याद रखने हैं, ठीक। इससे सारे के सारे काम हो जाते हैं। यहाँ पर एम वी और टी वी में कंफ्यूज मत होना, इसकी फील लेने की कोशिश करो। अगर हमने स्केल को गर्म कर दिया तो आप ऐसे समझो बहुत ही ज़्यादा गर्म कर दिया। पहले वैल्यू सात आ रही थी हमें रीडिंग, हमने इतना गर्म कर दिया कि अब यहाँ पे हमें वैल्यू मिलती है वन, यहाँ पे टू पहुँच गया, सेवन तो बहुत आगे निकल। इस तरीके से देखने की कोशिश करो। तो जो मेजर्ड वैल्यू है वो छोटी है तो उसको किसी फैक्टर से मल्टीप्लाई करके फिर से ट्रू वैल्यू लानी पड़ेगी। तो मेजर्ड वैल्यू छोटी थी, उसको किसी वन से बड़े नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तभी हमारी ट्रू वैल्यू मिलेगी। इस तरीके से आप फील लेने की कोशिश करो। यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करें। Metal scale calibrated at 30 Kelvin measures a rod to be 80 centimeter long on a hot summer day when the temperature is 47 degree Celsius. Hmm, 300 Kelvin है या 47 डिग्री सेल्सियस है, आपको पता करना पड़ेगा यूनिट चेंज करके कि एक्चुअल टेम्परेचर कितना इंक्रीज हुआ है या कितना कम हुआ है। What is the actual length of the rod given alpha S is equal to इतना, ये स्केल का अल्फा दिया हुआ है। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है 80.02 सेंटीमीटर। कैसे आया, सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। देखो हमारे पास सबसे पहली चीज़ तो ये 300 केल्विन जो है उसको मैं कन्वर्ट कर लूँगा तो वो हो जाता है हमारे 27 डिग्री सेल्सियस।
यहाँ से हमने इसको heat किया है तो हमें वैल्यू मिलती है कितनी, 47 डिग्री सेल्सियस का। हमारे पास डेल्टा टी जो आ गया है वो है 20 डिग्री सेल्सियस। यहाँ तक हम सबको सब कुछ समझ में आ गया। अच्छा, हमने स्केल को गर्म किया है तो स्केल लंबा हो गया हो, तो लंबा हो गया उसके बाद जो रीडिंग आ रही है वो ली है हमने, तो वो एक्चुअली रीडिंग कम आई होगी ट्रू वैल्यू से, है ना। तो ट्रू वैल्यू मेजर्ड वैल्यू से थोड़ी सी बड़ी आने वाली है। हमारे पास फॉर्मूला भी है, true value is equal to measured value into one plus alpha of scale delta T. बस सीधे सीधे फॉर्मूला लगा देना है। ट्रू वैल्यू हमसे पूछी थी, मेजर्ड वैल्यू है हमारी 80 centimetre, 1 plus alpha S की वैल्यू है 1.25 into ten raise power minus five into twenty, तो ये कितना आ जाता है 80 into 1 plus 1.25, तो ये हो जाता है 12.5 इंटू टू कितना हो जाता है पच्चीस into ten raise power minus five, या फिर इसको मैं लिख सकता हूँ 80 प्लस 80 इंटू ट्वेंटी फाइव कितना होता है, 80 into twenty five, eight into twenty five हो जाता है 200, तो हो जाएगा 2000 into ten raise to power minus five, which is equal to 80 plus ten eighteen point zero two, which is equal to eighty point zero two centimetre. यही हमारा आंसर है। अब देखते हैं जब स्केल और ऑब्जेक्ट दोनों को ही हम गर्म करेंगे। मान लो ये हमारी ऑब्जेक्ट थी जिसकी लेंथ है एल नॉट, इसका अल्फा है एल ऑब्जेक्ट। हमारे पास एक स्केल भी है यहाँ पर इस तरीके से, इसका था हमारे पास अल्फा ऑफ स्केल। फिर हमने रॉड को गर्म किया और स्केल को भी गर्म किया, तो रॉड हमारी गर्म होकर के मान लो इस तरीके से थोड़ी सी गर्म हो गई, ठीक। और हमारा जो स्केल है वो भी अब थोड़ा सा गर्म हो जाएगा। देखो स्केल भी जहाँ होना था उससे थोड़ा ज़्यादा ही गर्म हो चुका है। फील लेने की कोशिश करते हैं। अगर मान लो हमारा सिर्फ स्केल बढ़ रहा होता, अगर सिर्फ स्केल का एक्सपेंशन हो रहा होता, तो अभी हमने देखा था कि अगर सिर्फ स्केल का एक्सपेंशन होता, ये यहाँ पर इतना ही रहता, तो हम देखते हैं कि हमारी मेजर्ड वैल्यू ट्रू वैल्यू से कम हो रही है, ठीक है। मेजर्ड वैल्यू स्केल के कारण measured value is less than true value. और ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट अगर एक्सपैंड होती है ऑब्जेक्ट, तो उस केस में मान लीजिए ऑब्जेक्ट एक्सपैंड होकर के इतनी बड़ी हो गई, तो उस केस में हमें मेजर्ड वैल्यू ज़्यादा मिलती है। तो ऑब्जेक्ट एक्सपैंड होती है तो मेजर्ड वैल्यू ज़्यादा आती है ट्रू वैल्यू से। तो हमारे पास ऑपोजिट इफेक्ट हो रहा है, एक बढ़ता बढ़ाने की कोशिश कर रहा है मेजर्ड वैल्यू को, दूसरा मेजर्ड वैल्यू को कम करने की कोशिश कर रहा है, और होना भी चाहिए। देखो अल्फा नॉट और अल्फा एस ये दोनों ऑब्जेक्ट और स्केल के अल्फा अगर बराबर हो जाएं तो दोनों बराबरी से आगे बढ़ेंगे और हमारे पास रिलेटिवली उन दोनों की साइज सेम हो जाएगी। और उस केस में हम देखते हैं कि measured value is equal to हमारी ट्रू वैल्यू हो जाती है। चेक कर लेते हैं कैसे हमें वैल्यूज देखनी है। सबसे पहले तो जो ट्रू वैल्यू होगी, असलियत में क्या लेंथ है, वो हो जाएगी L naught divided by D naught. यहाँ पर एल नॉट क्या है, true length divided by D naught क्या है, डिवीजन साइज। यहाँ पर ये जो एक डिवीजन साइज है वो। फिर उसके बाद जो मेजर्ड वैल्यू होगी वो क्या हो जाएगी, वो हो जाएगी L divided by D. L भी इंक्रीज हुआ है, डी भी इंक्रीज हुआ है। एल किस हिसाब से इंक्रीज होगा, वो होगा L naught one plus alpha of object delta T, और नीचे हमारे पास डी बन जाता है D naught into one plus alpha of scale delta T. और इसी को दोस्तों ध्यान से देखो, ये क्या है, ये क्या है, ये है हमारी ट्रू वैल्यू। तो this is true value into one plus alpha naught delta T. और ये जो नीचे वाला है इसको मैं लिख देता हूँ one plus alpha S delta T की पावर माइनस वन। समय आ गया है दोस्तों बाइनोमियल अप्रॉक्सीमेशन का। <laughs> कैसे करेंगे? पहली बात तो ये माइनस वन इधर आ जाएगा क्योंकि ये वैल्यू वन के कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा छोटी है। तो this is approximately equal to T V one plus alpha naught delta T multiplied by one minus alpha S delta T. ये क्या हुआ, बाइनोमियल, बाइनोमियल लग गया है यहाँ पर। और एक अप्रॉक्सीमेशन कर लें। <laughs> अब जब इन दोनों ब्रैकेट्स को हम ओपन करेंगे, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, वन इंटू वन वन ही मिल जाएगा। तो अगेन ये वैल्यू आ जाती है true value multiplied by one. फिर ये वैल्यू इस वन से मल्टीप्लाई होगी, ये वैल्यू इस वन से मल्टीप्लाई होगी, तो हमें मिल जाता है plus alpha naught delta T minus alpha S delta T. और फिर ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई होंगे, जो बहुत छोटी वैल्यू आएगी उसको हमें इग्नोर करना पड़ेगा, पर उसकी वैल्यू आती है alpha naught alpha S delta T का स्क्वायर। और यहाँ पर इसको हम कर देते हैं इग्नोर। ये तो हमारे पास दो अप्रॉक्सीमेशन हो गए यहाँ पे, और हमारे पास वैल्यू आ जाती है measured value is equal to true value into one plus alpha naught minus alpha S delta T. यही हमारा फॉर्मूला है।
अगेन अगर हमें ट्रू वैल्यू पता है तो मेजर्ड वैल्यू निकाल सकते हैं, मेजर्ड वैल्यू पता है तो ट्रू वैल्यू निकालनी होगी। उसके लिए फिर से फॉर्मूला लगा देंगे हम, T V is equal to M V into one plus alpha object minus alpha S delta T इसकी पावर माइनस वन, है ना। ये वाला इधर जाके डिनोमिनेटर में आता है तो मैंने उसको फिर से ऊपर करके माइनस वन यहाँ पर लगा दिया। लेकिन अब ये बाइनोमियल अप्रॉक्सीमेशन फिर से कर लो तो ये माइनस वन जो है वो यहाँ आ जाएगा और हमारे पास इसकी वैल्यू हो जाएगी true value is equal to measured value into one plus alpha S minus alpha O delta T. ये ये हमारे पास आंसर। दो फॉर्मूले हैं, दोनों में से कोई भी एक याद रख लोगे तो आपका काम हो जाएगा। अब इसको फील लेने की कोशिश करो, यहाँ पर ऑब्जेक्ट का प्लस है या स्केल का माइनस है, स्केल का प्लस या ऑब्जेक्ट का माइनस है। इसको समझने के लिए हम क्या करते हैं, मान लेते हैं कि स्केल वाला ज़ीरो है, स्केल वाला अल्फ़ा ज़ीरो है, तो मेजर्ड वैल्यू क्या हो जाएगी, मेजर्ड वैल्यू ज़्यादा आएगी ट्रू वैल्यू से, है ना। अगर स्केल एक्सपैंड नहीं हो रहा है, सिर्फ ऑब्जेक्ट एक्सपैंड हो रही है, तो मेजर्ड वैल्यू ज़्यादा आती है। तो यहाँ पर हम अगर इसको ज़ीरो रख दें तो अल्फ़ा ऑब्जेक्ट के कारण प्लस होता है। तो इस तरीके से आप क्रॉस चेक कर सकते हो अपने कॉन्सेप्ट को, और यही हमारा फॉर्मूला है, यही हमें याद रखना है। अगर इस बॉटल को मैं पूरा पानी यहाँ तक भर के गर्म करूँगा तो क्या होगा, पानी ओवरफ्लो होगा? नहीं, मेरा आईपैड पे पानी गिरेगा और वो ख़राब हो जाएगा, फिर मेरी आंखों से आंसू बहेंगे, वो वॉल्यूम ज़्यादा होगा। प्लीज़ यार crashup को सपोर्ट करो, इस क्यूआर कोड को स्कैन करो। हम मिलेंगे अगले वीडियो में, कुछ कमेंट ज़रूर कर देना, मज़ा आएगा।